हेलो दोस्तों दोस्तों BSTC second list के बारे में हम बात करेंगे दो दिन और हो चुके हैं वीडियो बनाने के बात भी लेकिन अभी तक यहां पर जो अपडेट है वो नहीं बदला है तो इस इस्तिति में हमने यहां पर जो help line number है वहां पर call करने की कोशिस की और बात की उनसे तो व नहीं को पता रहता है और यह बात वह नहीं बताता है तो ठीक है कोई बात नहीं लेकिन काम तो चल रहा होगा यहीं उमीद है और 30 सिग्र गोशित करने वाली जो लिस्ट है second list वह हमारे इंतजार का सब्र भी जो इंतजार कर रहे हैं एक वक्त होता है जिसका इंतजार करना का जब तक मजा रहता है सब्र टूड जाता है इस बार तो बस यहीं स्थिति है बिस्टी सी जिसको प्री डियलेट 2019 कहते हैं पंजीन सिक्साविबा करा रहा है हर बार विद्यार्टियों का सब्र तोड रहा है इस इस्थिति में प्रफेक्टली तरीके से कर पाएगा सेकंड लिस्ट अभी तक नहीं आई है और आज यहां पर आप देख सकते हो 10 सेप्टमबर डेट हो गई है सिप्टमबर का महिना लगबग आदा होने वाला है एक तियाई महिना चला गया है लेकिन हमारे पास option भी तो नहीं है अगर मेरा selection first list में नहीं हुआ है तो मैं कर भी क्या सकता हूँ इतने percentage है नहीं कि मैं regular admission ले लूँ ब ये में private के form अभी तक दो महिने बाद बरे जाएंगे तब तक यह option है कि second list में एक बार try किया जाए third list आएगी उसमें भी try किया जाए इसके अलावा option कोई है नहीं जब विकल है लेकिन उसमें इतना मज़ा नहीं आ रहा है मज़ा इसलिए नहीं आ रहा है कि time waste हो रहा है ना तो पढ़ाई हो पारी है ना मन लग रहा है बहुत करीब है selection होने के वी तीन हजार second list में seatे हैं तीन हजार student को मौका मिलेगा BSTC करने का इसी साल क्यों एक साल वो खराब करेंगे तो ये बाते हैं छोटी छोटी जो उस student के लिए बहुत बड़ी बात है ये कि उसका selection second list में होने वाला होगा तो बस और मैं कुछ नहीं बताना चाहूँगा बस इतना है कि बस इंतजार कीजिए बहुत मुस्किल होता है वेट करना लेकिन यहाँ पर शिक्सा विबाग ने मजबूरी डाल दी है अगर कोई और इंसान हो तो हम उसको छोड़ भी सकते हैं वापस अपने गंतवी की और मुड़ सकते हैं लेकिन यहाँ पर अपने केरियर का सवाल है एक साल का सवाल है तो बस वेट कीजिए इंतजार ही इंतजार का फल मेठा होगा जिनके नमबर अच्छे होंगे का सेलेक्शन होगा और जिनको लगता है कि साइद इस साल भी मेरा मुश्किल है तो उनसे तुम्हें यही रिक्वेस्ट करूँगा कि भाई प्लीज यार लग जाओ जो कमी थी बस दूर करो उसको एक साल का टाइम पड़ा है थोड़ी थोड़ी तहरी करोगे तो पार हो जाएगी गाड़ी अगले साल अच्छे नमबर से बाकी लोग बाते करने वाले तरह तरह की बाते करते ही रहेंगे फिर मिलते हम नेक्स्ट वीडियो में